10 Biggest and Largest Dogs in the World आज की वीडियो में हम देखेंगे दुनिया की 10 सबसे बड़ी नसल के कुत्तों को और नमबर वन पे जो डॉग आता है वो तो आपके वोश्मूर आ देगा इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना नमबर टेन, बुली कटा इस विशाल कुत्ते को बुली कटा और पकिस्तानी मेश्टिफ के नाम से जाना जाता है जो की एलांट कुत्तों का परत्यक्ष वनसज है ये एक शिकारी कुत्ता है जिसे अन्ने जानवरों से अपने मालिक की रक्षा करने के लिए पाला जाता है ये डॉग 200 पाउंड यानि की 90 किलोग्राम और 3.5 फुट तक लंबा खड़ा हो सकता है और अगर इससे अच्छी तरह से एक्सिसाइज कराए जाए तो ये अच्छी खासी बॉडी बना सकता है हाला कि ये अब एनिमल फाइट में यूज नहीं किया जाते पर फिर भी बुली कट्टा का विहवार उतना दोस्ताना नहीं होता अगर आपको एक गार्ड डॉग की जरुवत है तो बुली कट्टा एकदम सही है क्योंकि ये उन लोगों का साथ जरूर देते हैं जिनसे ये सच में प्यार करते हैं लेकिन दूसरे जानवरों और अजनबियों पर हमला भी जरूर करते हैं आप साथ इस आइकोनिक कुते को डॉग डी बॉडे या फिर फ्रेंच मेश्टिव के नाम से पहचानते होंगे वैसे ये कई नाम से फेमस है जैसे बॉडो मॉष्टिफ और बार डॉट डॉग पर दोस्तो इससे कुछ फरक ने पड़ता कि आप इने किस नाम से बुलाते हैं ये नसल 27 सेंच लंबी है और इसका वजन 70 किलो ग्राम तक है कुछ लोगों को इसका चहरा दरावना लग सकता है पर ये एक्चुली में ये शक्तिसाली कुटा बहुती वफादार और प्यारा है आपको बता दू कि पहले की समय में ये घर की रखवाली से लेकर भेड़ बक्रियों की रखवाली करने और यहां तक की गाड़ियां खीचने तक के सभी कामों में माहिर थे लेकिन आज कल ये घर की अंदर एक शान्थ और अच्छी दोस्त की रूप में जाने जाते हैं दोस्तों न्यूफाउंड लेंड एक ताकतवर और वर्किंग डॉग है ये एक अच्छा स्विमर है और एक महान वाटर रेस्यू डॉग भी है कई बड़ी नसल वाले कुटों की विपरित निवफाउंड लेंड गार्ड कुटा बनने के लिए पैदा ही नहीं हुआ था इसकी बजाए इनका में काम मच्छुआरों का हाथ बटाना जैसे की जाल खीचना, बोट खीचना, हाथ गाड़ी खीचना और सबसे इंपोर्टेंट बात ये है कि अगर कोई बंदा नाओ से पानी में गिर जाता था तो ये उन्हें भी पानी से बाहर निकालने में मदद करता था जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ऐसे ही नहीं ये सबसे ताकतवर कुटों में से एक मनना जाता है वास्ताव में समुदर में बहुत से लोगों को इसकी हेल्प से बचाया गया है, जिसका श्रै इन कुटों को ही दिया जाता है ये कुटे धाई फुट तक होते हैं और इनका वजन सतर किलो ग्राम तक देखने को मिल जाता है जो की देखा जाए तो एक एवरेज इंसान के बरावर होता है और इसके अलावा ये अपने मोटे डूल कोट के कारण और भी बड़े दिखते हैं जो की इन्हें बरफिले पानी में भी गर्म रखता है अगर आपको Newfoundland कुत्ता ना मिल पाए तो पेश आपके लिए सेंट बरनार्ड ये भी बहुती फलफी और शांदार कुत्ता है मूल रूप से इसे स्विस एल्प्स और नॉर्थन इटली में एक रेस्क्यू डॉप की रूप में बनाया गया था सेंट बरनार्ड एक विशाल, फ्रेंडली और कभी भी लार्ख अपकाने वाला एक त्यारा कुत्ता है जिसकी उचाई तीन फुट तक होती है और ये दुनिया के सबसे भारी कुत्तों में से एक है औसतन लगभग 90 किलोग्राम इन में से कुछ कुत्तों का वजन 120 किलोग्राम तक भी दिखा गया है बताया जाता है कि सेंट बरनार्ड धरमसाला के मौंक्स को इन कुत्तों को रेस्क्यू डॉग बनाने का क्रेडिट दिया जाता है हाला कि आज के सेंट बरनार्ड जहातर फैमिली डॉग्स हैं और ये क्यूट प्यार करने वाले फ्रेंडली कुत्ते होने के लिए फेमस हैं जो की परिवारों और बच्चों के साथ बहुत ही घुल मिलकर रहते हैं इस कुत्ते की लंबाई धाई फिट और वजन 110 किलोग्राम तक हो सकती है इंग्लिस मैश्टिफ को दुनिया में कुत्तों की सबसे बड़ी नसलों में से एक माना जाता है जैसा की आप जानते ही होंगे ग्रेट डेन के नाम सबसे लंबे कुत्ते होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है लेकिन सबसे भारी होने का record एक English Mastiff के नाम है सबसे heaviest dog की बात करें तो अकामा जोर्बा नाम के इस English Mastiff का वजन 155 kg दर्ज किया गया था देखा जाए तो एक average इंसान से दो गुना और इनके पास सिर्फ साईजी नहीं बलकि बहादूरी भी होती है पहले की समय में इनको बहुती खतरनाक इस sports में यूज किया जाता था जैसे कि भालू, बैल और यहां तक की शेरों से भी लड़वाया जाता था लेकिन आजकल इनकी हिम्मती और बहादूरी थंडे बस्ते में रहती है क्योंकि अब यह बहुती क्यूट और फैलली रहना पसंद करती है इसलिए अगर आपके बच्चे एक कुत्ते की मांग कर रहे हैं और आप गुसपैटियों को डराने के लिए किसी बड़े कुत्ते की तलाश कर रहे हैं तो इस नसल की कुत्ते आपकी पहली पसंद होनी चाहिए अगर आप इस वीडियो को अभी तक ध्यान से देख रहे हैं तो आप यह समझ गई होंगे कि मैश्टिफ नसल की कुत्ते सबसे बड़े डॉक्स की लिष्ट में बार बार आ जाते हैं यह जातर एक गाड़ डॉक की रूप में यूस किया जाता है और एक एवरेज मेल निया पॉलिटेन मैश्टिफ लगभग धाई फुट तक लंबा होता है और वजन सतर किलोग्राम तक हो सकता है जबकि फिमेल निया पॉलिटेन मैश्टिफ आम तोर पे कुछ इंची छोटी और 50-60 किलोग्राम तक हो सकती है निया पॉलिटेन मैश्टिफ की उतपती दक्षिन इटली में होई थी और ये निडर होकर अपने घर और परिवार की रक्षा करने के लिए जाने जाते हैं जो कि इन्हें बेस्ट गाड डॉग बनाता है निया पॉलिटेन मैश्टिफ गुस पैटियों को चितावनी देने के लिए भॉखने की बजाए गुस पैटियों पर चुपके से हमला करने के लिए जाने जाते हैं इसी लिए गलती से भी आप एक निया पॉलिटेन मैश्टिफ और उसके परिवार की बीच खड़े नहीं होना चाहेंगे और अगर आप इसको अपने घर में लाने के सोच रहे हैं तो आपको बता दू कि इसको ट्रेन करने में आपको अच्छा खासा टाइम लग सकता है इसकोटिफ डियर हाउंड अपने नाम के साथ अपना पूरा उद्देश और उत्पत्ती बताता है इसकोट्लेंड में जनमें ये कुट्ते एक टाइम पर लाल हीरन का शिकार करते थे और अपनी लंबी टांगो से असानी से अपने शिकार का पीछा कर सकता था ये कुट्ते 2.6 फिट तक लंबे और 50 किलो ग्राम के वजन के हो सकते हैं पर फिलहाल अभी किसी हीरन का शिकार नहीं कर रहे हैं लेकिन उत्साही लोग अभी भी इन्हें शो आफ के लिए पालते हैं और कुछ जगों पर तो कुट्तों की गेम्स में इनसे आज भी ये कुट्ता पारंपरिक रूप से पश्यों को चराने के लिए यूज किया जाता है। अकार के कारण नहीं हैं बलकि इसलिए भी है क्योंकि इस नसल को अन्य कुट्तों के साथ घुलने मिलने में कठिनाई हो सकती हैं और जरा भी धमकी मिलने पर ये आकर्मक हो जाती हैं लेकिन अगर आपको लगता है इन्हें आप अपने एक्सपिरियेंस से ट्रेन कर लोगे तो ये कुट्ता सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है और सच में ये राप को आपके घर की बहुत अच्छी तरह से रखवाली करेगा हालाकि ये सबसे भारी कुट्ता नहीं है लेकिन ग्रेट देन सबसे उचे कुट्तों में से एक जरूर है इनकी लंबाई धाई से तीन फीट तक होती है लेकिन अक्सर ये और भी लंबे देखे जा सकते हैं आपको बता दू कि सबसे लंबे कुट्ते होने का वेल्ड रिकॉर्ड दा ग्रेट जीउस नाम के कुट्ते के पास था जिसकी लंबाई 3.6 फीट थी दुरभागे से ग्रेट देन की उम्र बहुत छोटी होती है ये सिर्फ 8 से 10 साल के बीच ही जीवित रहते हैं जो की अधि तोर पे कुट्तों की सबी नसलों में सबसे बड़ा माना जाता है लेकिन अगर नमबर वन वाले कुट्ते को आप देखोगे तो आपके होश उड़ जाएंगे ये वास्तव में ग्रेट देन से भी लंबा है लाश्ट में हमारी लिष्ट के टॉप पर ये कुट्ता आता है जो की ग्रेट देन से भी लंबा है जबकि दुनिया का सबसे लंबा कुट्ता वास्तव में ग्रेट देन ही है तीन फिट लंबाई के साथ आईरिश वुल्फ हाउंड अकसर एक एवरेज ग्रेट देन की बरा लग सकता है पर अभी अपने पुराने काम को छोड़ चुके हैं और सही धंग से अगर इन्हें ट्रेन और सोसलाइज किया जाए तो ये अच्छे फैमिली डॉग की तरह घर में रह सकते हैं तो बस आज के इस वीडियो में इतना है आप इनमें से कौन से कुत्ते को अपना पाल तो कुत्ता बनाना शाहेंगे हमें कॉमेंट में जरूर बताना